दोस्तों, अगर आपने भी हमारी डेली Haryana Current Affairs की वीडियो को मिस किया है तो कोई बात नहीं, आज की वीडियो में हम पूरे महीने की Haryana Current Affairs की वीडियो लेके आए हैं, जिसमें आपको वो सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलने जा रहे हैं जो कि पूरे महीने में मोस्टली इंपॉर्टेंट पेपरों के अंदर पूछे जा सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम अपनी वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और डेली Haryana Current Affairs प्राप्त करना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और उसके बाद घंटे पे ज़रूर प्रेस कीजिए, तभी आपको आने वाली सभी लेटेस्ट जो वीडियो हैं वो सबसे पहले मिल सकेंगी। तो चलिए हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देख लेते हैं मई के महीने में बनने वाले करंट अफेयर। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, हरियाणा के किस रेलवे स्टेशन पर इमरान खान ने अपनी फिल्म की शूटिंग की थी? तो ये है रेवाड़ी जंक्शन में। हाल ही में बॉलीवुड के प्रसिद्ध अभिनेता इमरान खान का निधन हो गया है। उन्होंने अपनी फिल्म सिंगल की शूटिंग हरियाणा के रेवाड़ी रेलवे स्टेशन पर की थी। पेपरलेस बजट पेश करने वाले हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर ने सन 2020-21 का बजट टैब के द्वारा पेश किया था। हरियाणा सरकार ने कोरोना वायरस के समय संकटग्रस्त लोगों को कितने महीने का निःशुल्क राशन देने का प्रावधान किया है? तो ये किया था 3 महीने का। यह राशन हरियाणा सरकार के द्वारा पीडीएफ के माध्यम से संकटग्रस्त लोगों को दिया जाएगा। लॉकडाउन के समय जो लोग अस्पताल नहीं जा सकते उनके लिए हरियाणा सरकार ने कौन सी सेवा शुरू की है? तो ये की है डेली मेडिसिन सेवा। हरियाणा सरकार के द्वारा कोविड नाइन्टीन के लिए मुख्य सचिव के डाटा मैनेजमेंट सेल में किसकी नियुक्ति की गई? तो ये की गई डॉक्टर इंद्रजीत की। उत्तर हरियाणा बिजली निगम और दक्षिण हरियाणा बिजली निगम ने उपभोक्ताओं की गलत रीडिंग को ठीक करने के लिए किस सुविधा को शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है ट्रस्ट रीडिंग को। इस सुविधा के तहत आप गलत रीडिंग आने पर ऑनलाइन ही सही रीडिंग दर्ज कराकर बिल को ठीक करवा सकते हैं। इस सुविधा को फिलहाल प्रदेश के 42 शहरों में शुरू किया गया है। हरियाणा सरकार ने किसानों की सुविधा के लिए सरसों की खरीद के लिए पिछले साल की तुलना में इस बार मंडियों की संख्या बढ़कर 143 कर दी है। पहले यह संख्या कितनी थी? तो पहले यह संख्या थी 66। हरियाणा में राष्ट्रीय बागवानी मिशन के निर्देशक किन्हें बनाया गया है? तो ये बनाया गया है डॉक्टर बी एस सहरावत को। राष्ट्रीय बागवानी मिशन के महानिदेशक अर्जुन सिंह सैनी को बनाया गया है। तो इसका भी आप ध्यान रखिए। आगे है, कोरोना संक्रमण के चलते हरियाणा सरकार ने अपने नागरिकों को कौन सा ऐप डाउनलोड करने के दिशा निर्देश दिए हैं? तो ये दिए हैं आरोग्य सेतु ऐप। हरियाणा सरकार ने मंडियों में फलों और सब्जियों की बिक्री पर कितने प्रतिशत मार्केट फीस लगाने का निर्णय लिया है? तो ये लिया है 1% का मार्केट फीस। देश के सबसे बड़े अशोक चक्र को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल किया गया है। यह हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है टोपरा कला, जो कि यमुनानगर में है।
हरियाणा सरकार ने 30 जून तक एमएसएमई उद्योगों के कर्मचारियों के वेतन के लिए लोन लेने पर कितने महीने का ब्याज माफ करने का फैसला लिया है? तो ये लिया है छः महीने का। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि एमएसएमई का मतलब होता है हरियाणा बहाली ब्याज लाभ योजना। हरियाणा के किस जिले में अंतर्राष्ट्रीय फूल व सब्जी मंडी विकसित की जा रही है? तो ये की जा रही है गन्नौर सोनीपत में। न्याय वितरण प्रणाली में और अधिक तेजी लाने के लिए हरियाणा सरकार ने किस सिस्टम को लागू किया है? तो ये किया है इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। उत्तर भारत का सबसे बड़ा mother and child hospital Haryana के किस जिले में स्थापित किया गया है? तो ये स्थापित किया गया है रोहतक में। हरियाणा एवं पंजाब हाई कोर्ट ने अपनी सभी सुनवाई को कितने दिनों के लिए टाल दिया है? तो ये टाला गया है दो महीने के लिए। हरियाणा सरकार के द्वारा केरल में फंसे कितने पूर्व सैनिकों को वापस लाने की योजना तैयार की गई थी? तो ये की गई थी बाईस लोगों को। तमिलनाडु में फंसे इन युवाओं को उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने पहुंचाई थी मदद। सोनीपत में रामपुर की पंचायत ने सीएम रिलीफ फंड में कितने रुपए का योगदान दिया है? तो ये दिया है दो करोड़ इक्यावन लाख रुपए का योगदान। हरियाणा के सात जिलों में गिरते हुए जलस्तर को देखते हुए क्या फैसला लिया गया है? यहाँ पर किसान पट्टे पर जमीन को नहीं ले पाएंगे। यह सात जिले हैं: अंबाला, सोनीपत, यमुनानगर, जींद, करनाल, कैथल और कुरुक्षेत्र। हरियाणा में चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के किस संस्था के द्वारा रोजगार सृजन कराने के लिए पाँच दिवसीय वेबिनार आयोजन किया गया? तो ये किया गया साइना नेहवाल कृषि प्रौद्योगिकी प्रशिक्षण एवं शिक्षा संस्थान हिसार में। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के सफल क्रियान्वयन के लिए हरियाणा को कौन सा पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है तीसरा पुरस्कार। हरियाणा के संस्कृत अकादमी के निर्देशक किन्हें बनाया गया है? तो ये बनाया गया है डॉक्टर सोमेश्वर दत्त शर्मा को। हरियाणा सरकार ने श्रमिकों को राहत देने के लिए पहली ट्रेन कहां से कहां तक चलाने का निर्णय लिया है? तो ये लिया है रोहतक से पटना के लिए सबसे पहली ट्रेन चलाई गई थी। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने चार ट्रेनों को चलाने का आदेश जारी किया था। तो सबसे पहली ट्रेन थी रोहतक से पटना के लिए। हरियाणा सरकार के द्वारा कोरोना से लड़ने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया H D A M B. Corona के चलते हरियाणा सरकार को हर महीने कितने रुपए का नुकसान हो रहा है? तो ये हो रहा है छः हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान। मुंबई में हरियाणा के किस व्यक्ति को पुलिस कमिश्नर नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है परमवीर भड़ाना को। परमवीर भड़ाना हरियाणा में फरीदाबाद के पावटा गांव से संबंध रखते हैं।
हरियाणा में 25 मार्च 2020 से दूसरी बार शराबबंदी की गई। हरियाणा में पहली बार शराबबंदी कब की गई थी? तो ये की गई थी जुलाई सन उन्नीस सौ छियानवे में। जुलाई उन्नीस सौ छियानवे में हरियाणा के तत्कालीन मुख्यमंत्री बंसीलाल ने पहली बार शराबबंदी की थी और इसे 1 अप्रैल सन उन्नीस सौ अट्ठानवे को वापस ले लिया गया था। हरियाणा सरकार के द्वारा कोरोना के चलते विद्यार्थियों की पढ़ाई जारी रखने के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है पढ़ता हरियाणा ऐप को। पंचकुला में 200 टन तक की लोडिंग व unloading portable electronic vending machine का निरीक्षण किनके द्वारा किया गया? तो ये किया गया हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा। हरियाणा की नई पॉलिसी के तहत सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग में रह रहे अनाथालय के बच्चों को कितने रुपए प्रति माह आर्थिक मदद मिलेगी? तो ये मिलेगी चौदह सौ रुपये प्रति माह की मदद। अब हरियाणा में कितने आंगनबाड़ी केंद्रों को हाईटेक बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा चार सौ इक्यानवे आंगनबाड़ी केंद्रों को। हरियाणा सरकार के द्वारा बहादुरगढ़ में लोगों के घर तक सब्जी पहुंचाने के लिए कौन सी मुहिम शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है महारी दुकान। हरियाणा में वर्तमान में कितने कोविड नाइन्टीन अस्पताल हैं? तो ये हैं ग्यारह अस्पताल। हरियाणा में कोरोना वायरस के चलते प्रवासी मजदूरों को उनके घर पहुंचाने के लिए पहली श्रमिक ट्रेन कहां से कहां तक चलाई गई? तो ये चलाई गई थी हिसार से कटिहार तक। तो यह ट्रेन 6 मई 2020 को 1200 श्रमिकों को लेकर पहली बार चली थी। हरियाणा सरकार ने कोविड नाइन्टीन के चलते प्रदेश के सभी जिला अस्पताल और मेडिकल कॉलेजों में कितनी डायलिसिस मशीनें रिजर्व की हैं? तो ये की हैं दो डायलिसिस मशीनें। अब हरियाणा में प्राइवेट स्कूलों को खोलने की अनुमति किस प्रकार से मिलेगी? तो ये मिलेगी ऑनलाइन मॉड्यूल्स के द्वारा। अब हरियाणा में प्राइवेट स्कूल खोलने, उनको अपग्रेड करने व उनमें अतिरिक्त विषय को जोड़ने के लिए ऑनलाइन मंजूरी लेनी होगी। हरियाणा सरकार ने सामाजिक दूरी का उल्लंघन करने पर कितने रुपए का जुर्माना लगाने का फैसला लिया है? तो ये लिया है पाँच सौ रुपये का जुर्माना। कोरोना वायरस के चलते यमुनानगर के सभी कैबिनेट मंत्रियों ने अपने कोटे की कितने प्रतिशत राशि सरकार को देने का फैसला लिया? तो ये लिया पचास प्रतिशत राशि। हरियाणा के शिक्षा विभाग की ओर से प्राइमरी और अपर प्राइमरी के बच्चों को कितने दिन का मिड डे मील देने के दिशा निर्देश जारी किए गए हैं? तो ये जारी किए गए अड़तालीस दिन का मिड डे मील देने के दिशा निर्देश। वर्तमान में हरियाणा के किस आईएएस अधिकारी को आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड के निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है तरुण बाजार को।
वर्तमान में हरियाणा के पूर्व डीजीपी एच आर स्वान का निधन हो गया है। उनके द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? तो ये लिखी गई थी हु रन पॉलिसी। हरियाणा का ऐसा कौन सा जिला है जो कोरोना वायरस से सबसे आखिर में प्रभावित हुआ था? तो ये था रेवाड़ी जिला। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा मेरा पानी मेरी विरासत योजना की घोषणा कब की गई? तो ये की गई थी 6 मई सन 2020 को। हरियाणा में मेरा पानी मेरी विरासत योजना के तहत धान के अलावा दूसरी फसल बोने पर किसानों को कितने रुपए प्रोत्साहन राशि दी जाएगी? तो ये दी जाएगी सात हज़ार रुपये प्रति एकड़ की प्रोत्साहन राशि। हरियाणा के तेरह ब्लॉकों में पंचायती जमीन पर धान की बुआई पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया गया है। हरियाणा सरकार ने लघु एवं सूक्ष्म उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए ली जाने वाली मार्जिन राशि को घटाकर कितना कर दिया है? तो ये कर दिया है पंद्रह प्रतिशत। इसके अलावा 20 किलोवाट तक के कृषि आधारित उद्योगों के लिए बिजली की दर को भी चार पॉइंट सेवन फाइव प्रतिशत कम कर दिया गया है। हरियाणा सरकार ने कैदियों की पैरोल को कितने दिन और बढ़ाने का फैसला लिया है? तो ये छः हफ्ते के लिए और बढ़ा दिया गया है। किस देश की कंपनी हरियाणा में बना रही है रैपिड टेस्ट किट? तो ये बना रही है दक्षिण कोरिया की कंपनी। यह कंपनी हर माह पंद्रह लाख किट बना रही है। हरियाणा में टीवी के माध्यम से पढ़ाई करने वाला पहला जिला कौन सा बना है? तो ये बना है यमुनानगर। कोरोना वायरस के चलते हरियाणा में किस योजना के तहत औद्योगिक विस्तार किया जाएगा? तो ये किया जाएगा क्लस्टर योजना के तहत। यह योजना हरियाणा के सभी बाईस जिलों में लागू की जाएगी। चंडीगढ़ की सुखना लेक कचमेंट एरिया में निर्माण की अनुमति देने पर हुए नुकसान के लिए पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट ने पंजाब और हरियाणा सरकार को कितने रुपए का जुर्माना लगाया है? तो ये लगाया है सौ सौ करोड़ रुपए का जुर्माना। हरियाणा का सबसे पहले कोरोना मुक्त बनने वाला जिला कौन सा बना है? तो ये बना है अंबाला जिला। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पूर्व मंत्री कैप्टन अजय सिंह यादव ने अपनी पेंशन में से कितने रुपए कोरोना रिलीफ फंड में दिए हैं? तो ये दिए हैं एक पॉइंट पचास लाख रुपए का चेक। हरियाणा की किस बेटी को कानपुर में सहायक कलेक्टर के पद पर नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है पूजा यादव को। पूजा यादव रेवाड़ी जिले के गांव जैनाबाद की रहने वाली हैं। हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी में कोरोना के कारण मौत का शिकार हुए लोगों के आश्रितों के लिए अलग से सीट आरक्षित की हैं? तो ये की हैं गुरु जाम्भेश्वर विज्ञान एवं तकनीकी विश्वविद्यालय हिसार में। हरियाणा में फिलहाल गौशालाओं की संख्या कितनी है? तो ये है 600। हाल ही में डॉक्टर इंद्रजीत को हरियाणा सरकार के द्वारा किस पद पर नियुक्त किया गया? तो ये किया गया कोविड नाइन्टीन के मुख्य सचिव के रूप में। ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान अवार्ड 2020 के लिए हरियाणा की किस पंचायत को चुना गया है? तो ये चुना गया है कहानौर पंचायत को।
हरियाणा की पहली टनल युक्त मंडी को कहां पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है हिसार में। हरियाणा सरकार के द्वारा बजट 2020-21 में अगले कितने वर्षों के लिए एक लाख एकड़ क्षेत्र में जैविक व प्राकृतिक खेती के विस्तार हेतु योजना बनाई गई है? तो ये बनाई गई है अगले तीन वर्षों के लिए। हरियाणा के किस लड़के ने एक popular TV show MTV Roadies में एंट्री की है? तो ये है अल्फा बीटा। अल्फा बीटा हरियाणा में करनाल जिले के गांव दादूपुर का रहने वाला है। हाल ही में हरियाणा द्वारा किसानों, अध्यापकों, छात्रों एवं पंचायती राज जनप्रतिनिधियों को अध्ययन भ्रमण के लिए विदेशों में भेजने के लिए कौन से विभाग का गठन किया गया है? तो ये किया गया है विदेशी सहयोग विभाग। यह विभाग प्रतिवर्ष 500 लोगों को विदेशों में भ्रमण के लिए भेजेगा। हाल ही में हरियाणा सरकार ने छात्रों के लिए उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए कौन सी पॉलिसी खत्म की है? तो ये की है बैंकों में दी जाने वाली कोलेटरल गारंटी पॉलिसी, जो कि समाप्त कर दी गई है। यमुनानगर का कौन सा ब्लॉक डार्क जोन से बाहर किया गया है? तो ये किया गया है रादौर ब्लॉक। अब यहाँ किसान धान की रोपाई कर सकते हैं। हरियाणा सरकार ने सभी स्कूल और कॉलेजों को कब तक बंद रखने का फैसला लिया है? तो ये लिया है पंद्रह मई से पच्चीस जून तक। अब हरियाणा सरकार किस प्रकार की ज़मीन पर उद्योग लगाने की तैयारी कर रही है? तो ये कर रही है पंचायती ज़मीनों पर। पूर्व कैबिनेट मंत्री विपुल गोयल ने कितने लोगों को होम्योपैथिक दवा बांटने का ऐलान किया है? तो ये किया है बीस हज़ार लोगों में। हरियाणा सरकार ने किस मिशन के तहत 2022 तक हरियाणा के प्रत्येक घर में पेयजल कनेक्शन पहुंचाने का लक्ष्य तय किया है? तो ये किया है जल जीवन मिशन के तहत। हाल ही में हरियाणा के किस जिले की बसों ने मात्र 18 महीने में दो करोड़ से अधिक यात्रियों का आंकड़ा पार करने का नया रिकॉर्ड बनाया है? तो ये बनाया है गुरुग्राम सिटी बस सेवा ने। हरियाणा सरकार के द्वारा हरियाणा राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो ये रख दिया गया है हरियाणा राज्य विज्ञान नवाचार एवं प्रौद्योगिकी परिषद। हरियाणा के किस व्यक्ति को the Fox Asia conference award से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है डॉक्टर बलदेव कुमार को। जिंदल स्टेनलेस लिमिटेड हिसार को ब्रिटिश सेफ्टी काउंसिल के द्वारा किस सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा पुरस्कार 2020 से सम्मानित। पुलिस एक्सपो 2020 का आयोजन हरियाणा के किस जिले में किया गया? गुरुग्राम में। हरियाणा के किस बॉक्सर पर लगाया गया एक साल का बैन हरियाणा सरकार ने हटा दिया है? सुमित सांगवान पर। हरियाणा सरकार के द्वारा शुरू की गई मेरा पानी मेरी विरासत योजना में शामिल क्षेत्रों की पहचान कैसे की जाएगी? जिन क्षेत्रों का भूजल स्तर 40 मीटर से नीचे है।
हरियाणा सरकार ने अपनी सभी कर्मचारियों को कौन सा ऐप अनिवार्य रूप से इंस्टॉल करना बताया है? आरोग्य सेतु ऐप। हरियाणा की पहली मॉलिक्यूल लैब को कहां पर शुरू किया गया है? पंचकुला में। अब इस लैब को 24 घंटे चलाने का फैसला लिया गया है। हरियाणा सरकार ने स्टूडेंट्स के एजुकेशन लोन का कितने महीने तक ब्याज भरने का जिम्मा लिया है? तीन महीने का। हरियाणा की छठी मॉलिक्यूल लैब कितने रुपए की लागत से तैयार हुई है? चालीस करोड़ रुपए की लागत से। सोमालिया में शहीद हुआ भारतीय जवान गौरव दत्त शर्मा हरियाणा के किस जिले का रहने वाला था? झज्जर जिले के गांव कबलाना का। गौरव की शादी 16 फरवरी 2020 को हुई थी। महज निन्यानवे दिन के बाद 25 मई को इनकी मृत्यु हो गई। हरियाणा में कितनी हेक्टेयर जमीन को सूक्ष्म सिंचाई के तहत कवर किया जाएगा? एक पॉइंट जीरो आठ लाख हेक्टेयर जमीन को। हरियाणा सरकार के द्वारा सूक्ष्म सिंचाई को बढ़ावा देने के लिए पिचासी प्रतिशत का अनुदान सभी वर्ग के किसानों को 2019 से भी दिया जा रहा है। हरियाणा का पहला ग्रिड से जुड़ा बायोगैस आधारित पावर प्लांट किस जिले में शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया है जींद जिले के गांव मोरखी में। यह ग्रिड 1.2 मेगावाट क्षमता से लैस हरियाणा का 14 करोड़ रुपए की लागत से तैयार पहला ऐसा ग्रिड है जो बायोगैस पर आधारित है। हरियाणा राज्य में जैविक बोर्ड का नया चेयरमैन किन्हें बनाया गया है? श्री गुलशन आहूजा को। 2018-19 में हरियाणा में खाद्यान्न का उत्पादन कितने टन किया गया? तो ये किया गया था 44 लाख मीट्रिक टन। हरियाणा सरकार के द्वारा प्रदेश की पहली सरकारी जैविक प्रमाणीकरण एजेंसी को स्थापित करने की अनुमति किस यूनिवर्सिटी को दी गई है? चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार को। आवारा घूम रहे पशुओं को आश्रय देने के लिए किस समिति का गठन किया जाएगा? पशुधन सर्वेक्षण समिति। प्रदेश के अलग अलग खंडों में 225 समितियों का गठन किया जाएगा। हरियाणा का पहला बायोगैस आधारित पावर प्लांट प्रति वर्ष कितने यूनिट बिजली का उत्पादन करेगा? तो ये करेगा पिचासी लाख यूनिट। इस प्लांट में 180 टन प्रतिदिन जैविक कचरे का प्रयोग किया जाएगा और 15 टन प्रतिदिन जैविक उर्वरक का उत्पादन होगा। हरियाणा में खाद्य नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता मामले के निर्देशक किन्हें नियुक्त किया गया है? श्री चंद्रशेखर खरे को। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के अतिरिक्त महाधिवक्ता किसे नियुक्त किया गया है? नरेश सिंह शेखावत को। नरेश सिंह शेखावत महेंद्रगढ़ जिले के रहने वाले हैं। भारतीय कुश्ती संघ के द्वारा खेलो इंडिया की सूची में हरियाणा के कितने खिलाड़ियों को बाहर कर दिया गया है?
तो ये कर दिया गया है 36 खिलाड़ियों को बाहर। भारतीय कुश्ती संघ ने देश के 101 पहलवानों को खेलो इंडिया की सूची से बाहर किया है। इसमें से हरियाणा के 36 खिलाड़ी शामिल हैं। हरियाणा की छठी मॉलिक्यूल लैब का उद्घाटन किनके द्वारा किया गया? तो ये हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज के द्वारा किया गया। प्रदेश की छठी मॉलिक्यूलर लैब को शुरू कर दिया गया है, जिसका उद्घाटन मंत्री अनिल विज के द्वारा किया गया है। अब 24 घंटे इंतजार नहीं करना होगा, एक घंटे में ही आ जाएगी रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आज 2006 में भर्ती हुए कितने पीटीआई को हटा दिया गया है? तो ये हटा दिया गया है एक हज़ार नौ सौ तिरासी पीटीआई को। प्रदेश में प्रदूषण कम न करने के कारण किस पावर प्लांट पर जुर्माना लगाया गया है? तो ये लगाया गया है पानीपत थर्मल पावर प्लांट पर। प्रदूषण कम न करने पर सीपीसीबी की कार्रवाई। पानीपत थर्मल पावर प्लांट पर 2.70 करोड़ रुपए का लगाया गया हर्जाना। कोरोना वायरस के चलते अब तक प्रदेश में सबसे अधिक मौतें किस जिले में हुई हैं? तो ये हुई हैं फरीदाबाद जिले में। प्रदेश में अब तक चौंसठ पॉइंट थ्री नाइन प्रतिशत लोग हो चुके हैं संक्रमित। सबसे अधिक मौतें फरीदाबाद में हुई हैं। हर रोज औसतन इकतालीस मामले आ रहे हैं सामने। हरियाणा में ड्रिप सिंचाई के अंतर्गत धान की जगह कोई दूसरी फसल बोने पर कितने प्रतिशत का अनुदान दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा पिचासी प्रतिशत का अनुदान। दिल्ली में फंसे हरियाणा के लोगों को वापस लाने के लिए सबसे पहले कब से बस सेवाएं शुरू की गई? तो ये शुरू की गई थी 18 मई से। हरियाणा सरकार के द्वारा किडनी और कैंसर पीड़ितों को कितने रुपए प्रतिमाह देने का ऐलान किया गया है? तो ये किया गया है दो हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति माह। तो ये थे दोस्तों हरियाणा में मई के महीने में बनने वाले टॉप क्वेश्चंस। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो अगले महीने की नई वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।